सब्सक्राइब मैं चानल और प्रेस दबल आइकन फोर इंट्रेस्टिंग वीडियोस आज हम बनाएंगे तंदूरी आलू टिक का जिसके लिए हमें चाहिए हमने एक बोल में यहाँ दो चमच जितना टेल डाल दिया है फिर उसके बाद हम सारे सूखे मसाले डालेंगे ने भी मसाले डालूगी वो मैं आपको डालते डालते ही बता दूगी कितनी क्वांटिटी है अब हम बोल में डालेंगे एक चमच जितनी कश्मीरी लाल मर्च एक चमच धनिया पाउडर आदा चमच चाट मसाला पाउडर दो चमच जितना तंदूरी मसाला पाउडर और तीन चमच भरके दही फिर हम डालेंगे हमारे अनियंस और कैपसिकम क्यूब्स में कट किये हुए उसके बाद हम दो बोल आलू को क्यूब्स में कट कर लेंगे और इसमें डाल देंगे ये पूरी चीजों को हम अच्छे से चमत से या हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम एक छोटी कटोरी लेंगे जिसमें आधे चमत जितना घी डालेंगे और उसमें एक कोईला बॉन करके डाल देंगे यह हमारे पूरे बोल को हम 10 से 15 मिट तक धक्के रखेंगे उसके बाद हम बड़ी स्टिक्स लेंगे जिसमें हम पहले शिमला मिर्ची डालेंगे उसके बाद हमारा क्यूब ओनियन फिर आलू और यह पूरे प्रसीजर को हम रिपीड करेंगे स्टिक में हमें स्टिक में अच्छे से टाइटली सारी चीजों को डालना है ताकि वो निकले ना भाहर उसके बाद हम लेंगे तबा जिसमें हम तेल गरम होने डाल देंगे आप देख सकते मेरी स्टिक्स ऐसी बनी है और उसके बाद तेल गरम होने पर हमारी स्टिक्स हम फ्राई करने डाल देंगे मीडियम फ्लेम पर हमारी स्टिक्स अच्छे से फ्राई हो रही है अब इसे हम टर्न करेंगे टर्न बाई टर्न हमारी तंदूरी आलू टिक्स अच्छे से हो चुका है अब इसे हम प्लेट पे निकाल के सर्फ कर देंगे